सवाल है, शौहर बीवी को पसंद करता था लेकिन बाद में कहता है कि तुम मुझे पसंद नहीं तो तलाक दे सकता है। सवाल यह है कि एक शौहर एक बीवी को पहले पसंद करता था, अभी कहता है कि मुझे पसंद नहीं है, तो क्या अब वो तलाक दे सकता है कि नहीं दे सकता? देखिए, एक बार शादी होने के बाद तो दुनिया भर के लोग यही मशवरा देंगे, किसी तरह से उस रिश्ते को निभाना चाहिए, उस रिश्ते को बाकी रखना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही कोशिश किया शादी हो जाने के बाद कि वो रिश्ता बचा रहे, गरचे इन दोनों में से कोई दूसरे को पसंद नहीं करता। सही बुखारी की बड़ी मशहूर हदीस है ना, मुग़ीस और बरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा की, कि मुग़ीस ये ग़ुलाम थे और बरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा लौंडी थी। इन दोनों की शादी करा दी गई थी, लेकिन बरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा बाद में आज़ाद कर दी गई। तो आज़ाद होने के बाद इस्लाम लौंडी को हक़ देता है, यानी लौंडी अगर आज़ाद हो जाए तो इस्लाम उनको ये हक़ देता है कि आज़ाद होने के बाद वो अपनी निकाह पर, अपनी शादी पर नज़र सानी कर सकती हैं। यानी अभी तक तो लौंडी थी, उनकी मर्ज़ी चली नहीं, शादी उनके मालिक के मर्ज़ी से हो गई, लेकिन अब वो आज़ाद हो गई हैं तो अपनी मर्ज़ी का रिश्ता चुन सकती है। तो बरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा ग़ुलाम थी, उनकी शादी करा दी गई, उन्होंने कुछ नहीं कहा, क्या कर सकती थी, ग़ुलाम थी वो, लौंडी थी। लेकिन जब अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने उनको आज़ाद कर दिया तो आज़ाद होने के बाद बरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फ़ैसला लिया कि मैं मुग़ीस के साथ नहीं रहूँगी, बल्कि मैं फिर से शादी करूँगी किसी और से। जबकि मुग़ीस रज़ी अल्लाह अन्हु इनसे बड़ी मोहब्बत करते थे। सही बुखारी की हदीस है कि वो जब बरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फ़ैसला ले लिया कि मैं इनके साथ नहीं रहूँगी, तो वो मदीना की गलियों में बरीरा के पीछे पीछे रोते हुए भागते थे उनको मनाने के लिए। और ये जब बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लौ राजाती ही, बड़ा अच्छा होता कि तुम अपने शौहर मुग़ीस के पास चली जाती। तो बरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा कि तअमुरनी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आपका हुक्म है, क्योंकि अगर आपका हुक्म होता तो कोई मसला नहीं था, मानने बगैर कोई इशारा नहीं है। कहा ये हुक्म है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि नहीं, ये मेरा हुक्म नहीं है, मेरा मशवरा है। तो बरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा कि ला हाजत ली फ़ी, मुझे उनकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के समझाने के बावजूद, मशवरा देने के बावजूद भी बरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा अपने फ़ैसले पर अटल रहीं और उनको कबूल नहीं किया। लेकिन इस वाक़े में आप गौर कीजिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था कि बरीरा उनको पसंद नहीं करती, इसके बावजूद भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कोशिश की कि गरचे एक दूसरे को पसंद नहीं करते, लेकिन एक बार रिश्ता लग गया है तो किसी तरह से निकाला उसको। तो ये जो सवाल किया गया है, पहले पसंद था बाद में पसंद नहीं, मुग़ीस और बरीरा का मामला तो ऐसा था कि पहले ही से वो पसंद नहीं थे, लेकिन मजबूरी में शादी हो गई थी। लेकिन यहाँ तो कहा जा रहा है कि पहले पसंद थी औरत, बाद में नापसंद हो रही है। तो ऐसे केस में भी मशवरा यही है कि किसी तरह इस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहिए और रिश्ता तोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि रिश्ता तोड़ने से शैतान को खुशी होती है। सही मुस्लिम की रवायत है कि इबलीस रोज़ आना शाम को अपने चेलों से रिपोर्ट लेता है और सबकी फ़ाइल चेक करता है, तुमने क्या किया क्या किया क्या नहीं, सबकी रिपोर्ट लेता है। तो एक उसका चेला आता है और कहता है कि आज मैंने ऐसा काम किया है कि दो मियाँ बीवी को एक दूसरे से अलग कर दिया, दोनों को जुदा कर दिया। तो इबलीस उसको चिमटा लेता है, बहुत खुश होता है और कहता है तुमने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया। तो पता ये चला कि रिश्ता जब टूटता है तो शैतान को, इबलीस को इस पर बहुत ज़्यादा खुशी होती है, इसलिए रिश्ता नहीं तोड़ना चाहिए। अलबत्ता ये बात अपनी जगह पर हक है कि मियाँ बीवी के बीच में ताल्लुकात का होना बहुत ज़रूरी है और शादी के इस मकसद का पूरा होना बहुत ज़रूरी है कि दोनों अपनी इज़्ज़तें महफूज रखें। अगर दोनों के बीच नफ़रत, नापसंदीदगी इस हद तक पहुंच गई कि उसका अंजाम ये होने वाला है कि दोनों में से किसी की इज़्ज़त महफूज नहीं रहेगी, दोनों में से किसी एक के बुराई में पड़ जाने का ख़तरा है, तो दोनों को अलग हो जाना चाहिए। तो अगर शौहर अपनी बीवी को पसंद नहीं करता है और इस वजह से वो अलग होना चाहता है, तो ये उसका हक है। दुनिया की कोई ताकत, दुनिया की कोई अदालत उसे फोर्स नहीं कर सकती है। इस्लाम ने बिल्कुल ऐसी कोई पाबंदी नहीं लगाई है कि एक औरत को अगर आदमी पसंद नहीं करता है किसी वजह से भी, तो उसके साथ ज़बरदस्ती उसको रखा जाए, बिल्कुल नहीं। पसंद नहीं करता है उसको अलग होने का हक है, और ये हक सिर्फ शौहर को नहीं बल्कि औरत को भी है, बीवी को भी है। अगर एक औरत अगर शौहर को पसंद नहीं करती, वो अलग होना चाहती, वो अलग हो सकती है। तो मैंने शुरू में आपके सामने वाज़े कर दिया कि किसी तरह से रिश्ते को बचाना चाहिए, उसको टूटने नहीं देना चाहिए। लेकिन अगर रिश्ते को बचाने में ये ख़तरा हो कि मियाँ बीवी दोनों के किसी बुराई की तरफ बढ़ जाने का ख़तरा हो, उनकी इज़्ज़तें महफूज ना हो, इस तरह के ख़तरात हो, तो फिर ये रिश्ता टूट जाना बेहतर है इससे कि इन दोनों में से कोई बहुत बड़ी बुराई में फंस जाए। और कोई भी हो, शौहर हो या बीवी हो, अगर वो अपने सामने वाले को पसंद नहीं करता है या पसंद नहीं करती है और इस बुनियाद पर वो अलग होना चाहती, इसका उसे हक है, कोई उसे रोक नहीं सकता। हाँ, सिफारिश कर सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सिफारिश किया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका नहीं। सिफारिश कर सकते हैं, समझा सकते हैं, बता सकते हैं, लेकिन सब कुछ करने के बावजूद भी अगर किसी को लगता है हमें अलग होना चाहिए, वो अलग हो सकता है, आप उसे फोर्स नहीं कर सकते। उम्मीद है कि आपका जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।